Today we are doing DAV class fifth mathematics unit fifth decimals. तो डेसिमल की सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। स्टूडेंट आपको इंट्रोडक्शन समझनी बहुत ही जरूरी है। सिर्फ आप वर्कशीट की अगर वीडियो जो है आके यूट्यूब पे देखते हैं तो उसका आपको कोई फायदा नहीं मिलेगा, क्योंकि वो आंसर्स तो आपके पहले ही जो है बुक के पीछे दे रखे हैं, सारे आंसर दे रखे हैं आपके वर्कशीट के, बट उसको किस तरह से सॉल्व करना है वो चीज आपको समझिए जब आएगी जब आप उसकी इंट्रोडक्शन को समझेंगे कि डेसिमल्स होते क्या है। तो ईजिएस्ट मेथड से मैं आपको बता रही हूँ, वो आप समझिए पहले। तो डेसिमल क्या होते हैं, जैसे आपको ये पॉइंट दिखाई दे रहा है यहाँ पर, ये क्या होता है, डेसिमल पॉइंट होता है। मैं आपको इंट्रोडक्शन समझाऊँगी विद इजीएस्ट ट्रिक ताकि आप ये कभी भूले नहीं। तो यहाँ पर क्या है, ये डेसिमल पॉइंट है। अब ये चीज कन्वर्ट कैसे होती है, डेसिमल में कोई चीज कैसे आ जाती है, सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देखिए। इसकी डेफिनेशन है डेसिमल है which has a whole number, जिसमें होल नंबर हो, ये 34 जो है ये एक होल नंबर है, एंड फ्रैक्शनल, जो फ्रैक्शनल नंबर था मतलब फ्रैक्शनल पार्ट था सेपरेटेड बाय डेसिमल। तो ये क्या है इसका, ये फ्रैक्शनल नंबर है। फॉर एग्जाम्पल आपने अभी तक पढ़ा हुआ था कि ये जैसे आपका एक मिक्स नंबर है, ये आप फ्रैक्शंस में पढ़ चुके हैं, ये मिक्स नंबर है। तो अब इसको कन्वर्ट करेंगे, जब हम एक इंप्रॉपर फ्रैक्शन में इसको कन्वर्ट करेंगे तो आपका क्या आ रहा है, 347 अपॉन में 10। तो अब इसको क्या करते हैं आप, इसको 10 से डिवाइड करते हैं 347 को, लेकिन जिसके यहाँ पर भी सिर्फ जीरो होता है तो उसमें हम क्या करते हैं, ऊपर जो एक पॉइंट है, जितनी भी जीरो है उस पॉइंट के बाद एक डेसिमल लगा दिया जाता है वहां पर। फॉर एग्जाम्पल यहां पर ये आ गया है 34.7। तो अब इसको हमें इस तरह से लिखने की जरूरत नहीं है डेसिमल्स में, डेसिमल्स में हम इसे इस तरह से शो कर सकते हैं, तो थोड़ा ये सिंप्लीफाई हो गया है, ये आपको समझ आ रहा है। अब हम दूसरा एग्जाम्पल मैं आपको दिखाती हूँ। अगर 347 ऑब्लिक 100 होता तो 100 में कितनी जीरो है, 1 एंड 2, तो यहाँ पर दो जो बा-, बाद की डिजिट होती है उसके बाद आपका डेसिमल आ जाएगा। तो इस तरह से आपको डेसिमल पुट करना होता है इसी फॉर्मूले से। तो इसमें आपको क्या समझ आ रहा है, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ये मैंने एक नंबर लिख रखा है 700, इसमें क्या है, होल नंबर पार्ट है, और ये वाला क्या है, ये डेसिमल पार्ट है, और ये बीच वाला क्या है, ये डेसिमल पॉइंट है। तो होप सो आपको अच्छी तरह से समझ आ गया। आपने देखा होगा स्टूडेंट, कहीं पे भी आपको वर्ड प्रॉब्लम दी होती है तो उसमें लिखा होता है रुपीज 200.25, मतलब कि 25 पैसे एंड 200 रुपीज, तो उसमें यही शो कर रखा होता है। डेसिमल के बाद वाला पार्ट जो होता है वो होता है फ्रैक्शनल पार्ट, जो कि आपका सेपरेट किया जाता है डेसिमल से। अब यहां पर इसको सेपरेट कर दिया, नहीं तो अगर यहां पर डेसिमल ना लगा होता तो ये वैल्यू आपकी क्या बन जाती यहां पर, तो ये आपकी कहलाती सेवेंटी थाउजेंड टू फाइव, लेकिन पॉइंट लगते ही क्या हो गया 700.25, तो इससे बिल्कुल इसकी क्वांटिटी चेंज हो गई है। तो इसलिए डेसिमल जो है वो क्या करता है, फ्रैक्शनल पार्ट को भी आपका चेंज कर देता है, वो आपका फ्रैक्शनल पार्ट ये वाला शो करता है, जो कि थोड़ा सिंप्लीफाई कर दिया गया है। होप सो आपको समझ आ गया होगा इतना। आपने अपनी प्लेस वैल्यू क्या पढ़ी थी student, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, इस तरह से अपनी प्लेस वैल्यू पढ़ी थी। जैसे कि 700 आपके पास है तो आप उसको कैसे लिखते हैं, 7 जो है वो हंड्रेड्स में आएगा, देन 0 टेंस में आएगा, 0 वंस में आएगा। अगर यहाँ पर 722 होता तो 7 यहाँ आता, 2 यहाँ आता, 2 यहाँ आता। अगर 712 होता, तीनों नंबर अलग अलग ले लेते हैं, तो 7 यहाँ पर आता, टेंस में 1 आता और 2 यहाँ पर वंस में आता, क्योंकि वंस में क्या है इसका 2 है, टेंस पोजिशन पे क्या है 1 है, पोजीशन पे क्या है 100 है। तो इस तरह से इसको लिखा जाता है। लेकिन अगर यहाँ पे 700.25 लिखा है तो उसको कैसे लिखा जाएगा, तो उसकी पहले मैं इंट्रोडक्शन आपको दे रही हूं।
अब यहाँ पर मान लीजिए इसको टेन से डिवाइड कर दिया आपने, टेन से डिवाइड करेंगे तो आपका जीरो से जीरो कट हो जाएगा, तो आपका क्या बचेगा, यहाँ पर आ जाएगा आपका सेवेंटी। अब सेवेंटी को कैसे लिखा जाएगा, ये वंस है और ये टेंस है, तो हंड्रेड में कुछ नहीं आएगा, टेन टेंस में यहाँ पर सेवन आ जाएगा और वंस में यहाँ पर जीरो आ जाएगा। तो अब मैं आपको यही बता रही हूँ, जब भी किसी नंबर को हम टेन से डिवाइड करते हुए चलते हैं तो वो नंबर क्या हो जाता है, जंप कर जाता है आपके राइट साइड में। अब ये इसका राइट साइड है, जैसे ही मतलब पहले ये सेवन हंड्रेड थी, हमने इसे टेन से डिवाइड किया तो क्या हुआ, हंड्रेड वाला जो डिजिट था, यहाँ पर जो डिजिट था सेवन, वो जंप कर गया अपने टेंस पोजीशन पे, मतलब कि राइट में जंप कर गया। अब दोबारा से इसे जब हमने टेन से डिवाइड किया है तो टेंस वाला जो नंबर है वो दोबारा से जंप कर गया है वंस वाली पोजीशन पे। अब दोबारा से जब हम इसे टेन से डिवाइड करेंगे, ये चीज आप ध्यान से देखिए, अभी तक हमने ये वाली अपनी प्लेस वैल्यूज पूरी पढ़ी हुई है, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, पूरा हमने ये पढ़ रखा है कि लैक्स तक, मिलियंस तक कैसे आता है इंटरनेशनल एंड नेशनल दोनों सिस्टम्स में। लेकिन अब क्या है, अगर पॉइंट सेवन आ गया तो हम इसे किस तरह से लिखेंगे, तो इसके लिए भी टेबल होती है, आपकी राइट साइड में भी आपकी टेबल होती है। अभी तक आपने सिर्फ लेफ्ट साइड की टेबल देखी हुई है, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, इस तरह से देखी हुई है, लेकिन आपको ये नहीं पता है कि वन से पहले क्या डिजिट आती है, यहाँ पर क्या आएगी, तो वो आपको यहाँ पर देखना है। यहाँ पर पॉइंट सेवन आ गया ये, जब हमने इसे टेन से डिवाइड किया, मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, किसी भी चीज को जब आप डिवाइड करते हैं, मतलब टेन से डिवाइड कर रहे हैं, हंड्रेड से कर रहे हैं, थाउजेंड से कर रहे हैं, जितनी जीरो नीचे होंगी आपको उससे उतनी ही डिजिट से पहले एक डॉट लगा देना है जो कि आपका डेसिमल होगा। अब यहाँ पर सेवन ओब्लिक टेन है, तो टेन में कितनी जीरो होती है, वन जीरो होती है, ऊपर डिजिट क्या है, वन डिजिट है, तो वन से पहले आपका डॉट लग जाएगा। अगर हम इसे सेवन को हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो इसमें क्या होगा, दो डिजिट से पहले लगेगा, लेकिन हमें यहाँ तो डिजिट एक ही दिखाई दे रही है, तो इसलिए हम उसके आगे जीरो लगा देंगे। तो यहाँ पर सेवन जीरो डॉट, तो ये आ जाएगा आपका जब हम सेवन को हंड्रेड से डिवाइड करेंगे। ऐसे ही सेवन को अगर हम थाउजेंड से डिवाइड करते हैं तो आपका क्या लग जाएगा, सेवन एक डिजिट हो गई, दो, तीन और यहाँ पर डॉट, क्योंकि तीन तीन डिजिट से पहले आपका डॉट लग जाएगा। तो अब इसे लिखते कैसे हैं, वंस के बाद आपका होता है डेसिमल, इसे बोला जाता है डेसिमल, फिर उसके बाद होता है टेंथ, फिर होता है हंड्रेड, फिर होता है थाउजेंड, इस तरह से ये चलते रहते हैं। यहाँ पर वंस वंथ नहीं होता है, ये चीज आपको ध्यान देनी है। वंस के बाद सीधा डेसिमल पॉइंट आता है, डेसिमल पॉइंट के बाद सीधा टेंथ आता है। ये आपको बहुत अच्छे से ध्यान देना है स्टूडेंट, और इस तरह से आपको ये याद करनी है। अब ये पॉइंट सेवन आया है तो इसको कैसे लिखा जाएगा, पॉइंट जो है वो आपका डेसिमल में आ जाएगा, ये डेसिमल पॉइंट है, और टेंथ पोजीशन पे क्या आ जाएगा आपका सेवन आ जाएगा। अब यहाँ पर इसको हंड्रेड से डिवाइड किया तो ये कैसे लिखा जाएगा, जीरो सेवन, यहाँ पर आपका पॉइंट आ गया है और जीरो, जीरो पोजीशन मतलब ये टेंथ पोजीशन है, ये हंड्रेड पोजीशन है, ये थाउजेंड पोजीशन है, इस तरह से ये सोन चलती रहेगी। तो यहाँ पर टेंथ पे क्या है, जीरो है, हंड्रेड पे क्या है आपका सेवन है, तो यहाँ पर टेंथ पे आपका जीरो लिख दिया एंड हंड्रेड पे आपका जो है सेवन लिख दिया, यहाँ पे हंड्रेड आएगा। तो ये चीज आपको ध्यान देनी है, आपके हंड्रेड्स में पूछे जा रहे हैं या हंड्रेड्थ में पूछे जा रहे हैं, जो चीज टेंथ में हंड्रेड में ऐसे होती है वो पॉइंट के बाद वाले नंबर होते हैं, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है।
जैसे कि बुक में दिखा रखा है, अगर हम सेवन को थाउज़ेंड से डिवाइड करते हैं, सेवन को हंड्रेड से डिवाइड करते हैं तो उसमें क्या आ जाता है, सेवन हंड्रेड भी लिख सकते हैं इसे हम, और सेवन थाउजेंड भी लिख सकते हैं। यहाँ पर थाउजेंड टी एच एस आना बहुत ज़रूरी है, सेवन थाउज़ेंड तो सेवन ज़ीरो ज़ीरो बन जाएगा आपका, लेकिन सेवन थाउजेंड आपका क्या बनेगा, आपका ये बन जाएगा सेवन थाउज़ेंड। तो टी एच एस की बहुत वैल्यू है आपके डेसिमल में। और इसी तरह से सेवन हंड्रेड नहीं लिखा है यहाँ पर, अगर सेवन हंड्रेड लिखा होता तो सेवन ज़ीरो ज़ीरो होता, सेवन हंड्रेड लिखा है तो इसका मतलब डॉट ये है आपका, तो ये हो गया सेवन हंड्रेड। तो इसको लिखेंगे कैसे, आपकी वैल्यूज में कैसे लिखेंगे, यहाँ पर वंस में तो जीरो ही रहेगा, डॉट यहाँ पर आ गया है डेसिमल पॉइंट, और इसके आगे जीरो जो है वो टेंथ पोजीशन पे है एंड हंड्रेड पोजीशन पे क्या है, सेवन है, तो यहाँ पे आ जाएगा। और इसमें आपका लिखा हुआ है ये सेवन थाउजेंड, तो यहाँ पर डॉट डेसिमल पॉइंट में आ गया है, टेंथ पोजीशन पे जीरो है, देन हंड्रेड पोजीशन पे अगेन जीरो है एंड थाउजेंड पोजीशन पे आपका सेवन आ गया है, क्योंकि इसकी वैल्यू थी जीरो जीरो सेवन, तो जीरो जीरो सेवन और डॉट जो है वो डेसिमल पॉइंट में आ गया है। तो इस तरह से आपको डेसिमल जो है वो लिखने होते हैं। और आपको ये चीज ध्यान देनी है स्टूडेंट, आप सेवन थाउजेंड या सेवन हंड्रेड जब भी लिख सकते हैं जब उसका डिनोमिनेटर टेन हंड्रेड थाउजेंड, मतलब कि जिसके पीछे सिर्फ जीरो हो वन के बाद, मतलब कि अगर उनका डिनोमिनेटर वन टेन होता है, हंड्रेड होता है, थाउजेंड होता है, जब भी जो है आप उसे डेसिमल फ्रैक्शन में बोल सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे दे रखा है आपका एक मिक्स फ्रैक्शन दे रखा है यहाँ पर, तो इसको क्या बोला जाएगा, 275 एंड 87 हंड्रेड। 87 हंड्रेड किस लिए बोला जा रहा है, क्योंकि 87 के नीचे 100 वैल्यू आ गई है। तो ये था आपका डेसिमल का एक छोटा सा इंट्रो, जो कि आपको कभी भूलने नहीं देगा कि डेसिमल क्या होते हैं, किस तरह से उन्हें जो है प्लेस वैल्यूज में आप रखते हैं, किस तरह से उसको प्लस करना होता है, किस तरह से उसे माइनस करना होता है, वो सारा आपको जो है इस वीडियो के माध्यम से पता लग जाएगा। अब मान लीजिए आपसे कंपैरिजन पूछा जाता है, तो आपको ये नहीं देखना है कि इधर डिजिट कितनी है, आपको ये नहीं देखना है कि डिजिट कितनी है, आपको ये देखना है कि डेसिमल कितनी डिजिट के बाद लगा हुआ है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर जैसे आपको दिखाई दे रही है तो बहुत सिंपल सिंपल है फिफ्थ क्लास के हिसाब से, जैसे 71.780 दिखाई दे रहा है और 71.708 दिखाई दे रहा है, तो 8 यहाँ पर कितना है, जितना हंड्रेड थाउजेंड में जाता रहेगा वो उतना ही छोटा होता रहेगा नंबर, और जितना वन टेंस हंड्रेड बढ़ता है, आप जैसे इसमें से समझिए कि ये जो आपकी टेबल है, इस टेबल के हिसाब से जितना नंबर आपका इस वैल्यू में लेफ्ट साइड पे मूव करता रहेगा वो उतना ही बड़ा नंबर बनता रहेगा, और जितना आपका राइट साइड में मूव करता रहेगा वो उतना ही छोटा नंबर बनता रहेगा। अगर यहाँ पे बोला जा रहा है सेवन टेंथ, तो सेवन टेंथ जो है वो सेवन हंड्रेड से बड़ा होगा। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, जितना आप जो है डेसिमल पॉइंट से राइट साइड में मूव करते हुए चले जाएँगे वो उतना ही छोटा नंबर बनता हुआ चला जाएगा, और जितना आप जो है लेफ्ट साइड में मूव करते चले जाएँगे वो उतना ही बड़ा नंबर बन जाएगा। जैसे यहाँ पर 700 जो है वो 70 से बड़ा होता है आपका, मतलब कि टेंथ प्लेस से बड़ा होगा 100 प्लेस। लेकिन यहाँ पर अगर आपका टेंथ जैसे सेवन बाय टेन है और सेवन बाय हंड्रेड है तो आपका सेवन हंड्रेड जो है वो सेवन टेंथ से छोटा होगा। ये चीज आपको जरूर ध्यान रखनी है। तो इसमें आपको कंपैरिजन जब करना होता है तो ये चीजें कुछ ध्यान में रखनी है आपको कि सबसे पहले आप होल नंबर देखेंगे। अगर होल नंबर आपका टू डिजिट का है, थ्री डिजिट का है और आप उसको कंपेयर जो है टू वन डिजिट के नंबर से कर रहे हैं तो ऑफकोर्स है यही बड़ा होगा डेसिमल के बाद, चाहे उसमें कितने भी नंबर हो। अब डेसिमल के बाद इसमें वन नंबर है, एट है, चाहे इसमें एट नाइन है, कुछ भी है, जब आपका होल नंबर ये बड़ा है तो इसका मतलब ये ग्रेटर देन है आपका दूसरे के कंपेरिजन में। दूसरा है कि जब भी आपको अगर दोनों नंबर आपके सेम है, दोनों होल नंबर आपके बिल्कुल सेम है, तो सबसे पहले हम टेंथ वाला नंबर देखेंगे। टेंथ वाला नंबर जिसका बड़ा होगा वो आपका डिजिट बड़ा होगा। ये बात आपको मैंने पहले ही बता दी है कि डेसिमल के बाद का जो नंबर होता है राइट साइड में, वो आपका जितना पहले आएगा वो बड़ा होगा और जितनी बाद में आएगा वो छोटा होगा स्टूडेंट। ये चीज अच्छे से ध्यान रखिएगा। क्यों? क्योंकि किसी भी चीज को अगर हंड्रेड टेन में डिवाइड करते हैं, अब ये देखिए आपके पास मान लीजिए वन वन कैंडी है या वन चॉकलेट है, कुछ भी चीज है आपके पास, आपको वो जो है दस बच्चों में बांटनी है। अब आप उसके पीसेस करके जो है दस बच्चों में दे रहे हैं और वही चीज आप जो है हंड्रेड बच्चों में दे रहे हैं, तो आपकी कौन सी ज्यादा ज्यादा पार्ट मिलेंगे सबको? वन वाले, वन टेंथ वाले। तो इसलिए ये चीज ध्यान रखनी कि वन टेंथ बड़ा होता है और वन हंड्रेड उससे छोटा होता है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि डेसिमल के बाद जो भी आपके राइट साइड में नंबर्स आते हैं वो आपके छोटे होते हुए चले जाते हैं। Then we compare the digits in the hundred. तो इसी तरह से आप जो है हंड्रेड देखेंगे, उसके बाद अगर आपका टेंथ वाला नंबर भी सेम है तो आप हंड्रेड नंबर देखेंगे, हंड्रेड भी सेम है तो थाउजेंड नंबर देखेंगे, जिसका थाउजेंड बड़ा होगा वो ग्रेटर होगा। तो इस तरह से आप इसे कंपेयर कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ईजी है और इसी तरह से आपको इसका एडिशन करना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर 43.89 दे रखा है और ऊपर आपको दे रखा है 143.629। तो आप इसका एडिशन कैसे करेंगे? आप इसको प्लेसेस में रखेंगे, जैसे वन टेंस हंड्रेड आपने प्लेसेस में रख लिया, सिक्स टू नाइन आप यहाँ रखेंगे। ऐसा नहीं है कि आप एट नाइन यहाँ लिखेंगे, नो, आपको डेसिमल के नीचे ही डेसिमल रखना है, ये आपको बहुत ध्यान देनी है। यहाँ पर डेसिमल है तो ये डेसिमल लिख लिया, डेसिमल के बाद एट नाइन है और यहाँ पर फोर थ्री है। आप इस तरह से इसका एडिशन करेंगे और यहाँ पर आप जीरो लगा सकते हैं ताकि आपका एडिशन इजीली हो जाए। सो आपको इंट्रोडक्शन से ही अच्छी तरह से समझ आ गया होगा कि कैसे हमें इसको प्लेस करना है। वंस टेंस हंड्रेड, ये तो अब तक हम पढ़ चुके हैं प्लेस वैल्यू सारी। अब डेसिमल पॉइंट आ जाता है, डेसिमल पॉइंट के बाद आपका टेंथ आ जाता है, हंड्रेड आ जाता है। तो ये चीज आपने अच्छी तरह समझ ली। Let's move on to your worksheet one. अब यहाँ पर जैसे दे रखा है थ्री अपॉन में टेन दे रखा है, तो मैंने आपको बताया था कि जितने भी जीरो जो है डिनोमिनेटर में होंगे, न्यूमरेटर में उतने ही डिजिट के बाद आपका डॉट लग जाएगा। तो यहाँ पर वन जीरो है तो वन डॉट लग जाएगा, सबके अंदर वन जीरो दे रखी है नीचे, तो वन के वन डिजिट के बाद आपका डॉट लग जाएगा। Then है राइट एज फ्रैक्शन। अब इसको फ्रैक्शंस में लिखना है, बिल्कुल यही वाला क्वेश्चन ऑपोजिट करके दे रखा है। यहाँ पर वन के वन डिजिट के बाद डॉट है तो ये टू बाई टेन आ जाएगा, फोर बाई टेन आ जाएगा, seven by ten, six by ten, five by ten, nine by ten, eight by ten and three by ten. तो इस चीज को होप सो आपको ये चीज कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझ आ गया कि जितनी भी जीरो जो है डिनोमिनेटर में होती है फ्रैक्शंस में, उतने ही आपके डिजिट के बाद डॉट आ जाता है, आपके डेसिमल आ जाता है अपर न्यूमरेटर पार्ट में। अब read and write the number names, अब आपको यहाँ पर रीड करने हैं और राइट करने हैं नंबर नेम। अब ये क्या है, सेवन एंड फाइव टेंथ, तो इसमें क्या लिखना है, सेवन एंड फाइव टेंथ, क्योंकि फाइव के अपोन में क्या है, यहाँ पर टेन है, क्योंकि डॉट यहाँ पर कहाँ लिखी है? ज़ीरो पॉइंट फाइव और आगे क्या है? सेवन होल नंबर है तो whole number as it is लिखा जाता है, जैसे नाइन एज it is लिखा जाएगा एंड फोर टेंथ लिखा जाएगा। यहाँ पर एटीन एज it is लिखा जाएगा, टू टेंथ लिखा जाएगा, sixty five as it is and eight tenth, क्योंकि जो डेसिमल के बाद का पॉइंट है उसके पीछे हमें टेंथ लगाना है, आगे वाला तो होल नंबर है वो तो एज it is लिखा जाएगा। यहाँ पर two hundred twenty five and seven tenth, three hundred fifteen eight tenth, one thousand two hundred thirty eight and seven tenth, two thousand nine hundred eighty seven and three tenth, one thousand eighty seven and three tenth. तो इस तरह से इसे लिखा जाएगा। राइट इन डेसिमल फॉर्म, अब इसको डेसिमल फॉर्म में आपने लिखना है, एट टेंथ लिखा है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? जीरो पॉइंट एट आ जाएगा। एट टेंथ का मतलब है एट बाई टेन। Then आपका आ गया है फाइव टेंथ, फाइव टेंथ को कैसे लिखा जाएगा? जीरो पॉइंट फाइव। सिक्स, तो सिक्स टेंथ का मतलब क्या है आपका? सिक्स पॉइंट टू आएगा यहाँ पर। Fifty three, fifty three whole number है आपका एंड सेवन टेंथ तो पॉइंट सेवन आएगा। Eighty two and three tenth, eighty two आपका होल नंबर है जो कि आपको साफ दिखाई दे रहा है एंड थ्री टेंथ लिखा है तो पॉइंट थ्री आ जाएगा। One hundred thirty five, one hundred thirty five dot five tenth, five hundred eighty five, five hundred eighty five dot three tenth. तो इस तरह से ये आपको लिखने हैं। Then है fill in the blanks, fill in the blanks में आपके आ गया है ये। अब यहाँ पर जो है टेन इनकी फ्रैक्शंस बना रखी हैं, एक पूरा आपने बार ले रखा है, उसकी टेन जो है पीसेस में उसको डिवाइड कर दिया है। तो यहाँ पर ये क्या शो कर रहा है, नंबर नेम क्या शो कर रहा है, टू टेंथ शो कर रहा है। टू टेंथ का मतलब है कि टू अपॉन में टेन, यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है पूरा जो है कितने में डिवाइड है, टेन पीसेस में डिवाइड है। टू को हमने कलर कर रखा है तो जैसे फ्रैक्शंस में हमने पढ़ा था टू बाई टेन आ गया है, तो इसको डेसिमल में कैसे लिखा जाएगा, जीरो पॉइंट टू। इसी तरह से सेवन टेंथ है, सेवन बार जो है वो कलर्ड है यहाँ पर, तो सेवन बाई टेन है ये और जीरो पॉइंट सेवन लिखा जाएगा। यहाँ पर नाइन बार जो है वो कलर्ड है टेन में से, तो नाइन बाई टेन आ गया है, तो यहाँ पर जीरो पॉइंट नाइन लिखा जाएगा। यहाँ फाइव बार है तो ऐसे ये आप मेंशन कर लेंगे। Then आपका आ गया है इंट्रोडक्शन हंड्रेड एंड टेंथ। अब वो मैंने आपको पहले ही इंट्रोडक्शन में बता दिया कि हंड्रेड और टेंथ क्या होती है। अभी तक आपको सिर्फ टेंथ जो है वो अच्छी तरह से पता लग गई है क्या होती है, क्योंकि सारे आपने वर्कशीट देख ली है। अब हंड्रेड और टेंथ क्या देखती है, बिल्कुल वही चीज है। जैसे टेंथ क्या होती है जिसको टेन से मल्टी डिवाइड किया जाए, हंड्रेड क्या होती है जिसका हंड्रेड से डिवाइड किया जाए, और थाउजेंड क्या होती है जिसको थाउजेंड से डिवाइड किया जाए। ये होती है टेंथ, हंड्रेड एंड थाउजेंड। तो अब मैं ये चीज पहले ही बता चुकी हूं कि जो भी आपके लेफ्ट साइड में अगर मूव कर रहे हैं तो वो आपके क्या है, वो ग्रेटर देन है। मतलब वंस में अगर कोई चीज लिखी है और टेंस में कोई चीज लिखी है और उन्हें कंपेयर करना है तो टेंस वाली चीज आपकी ग्रेटर होगी एज कंपेयर टू वंस वाले के। लेकिन डेसिमल के बाद जैसे ही हम जो है राइट साइड में मूव करते हैं तो वो आपका क्या बनता जाएगा, छोटे बनते जाएंगे नंबर्स। अब टेंथ पोजीशन पे जो है वो सिर्फ टेन से डिवाइड हो रहा है, एक चीज है वो दस बच्चों में बट रही है तो वो आपकी बड़ी होगी एज कंपेयर टू जित जो सौ बच्चों में बटेगी। अब मान लीजिए कुछ भी चीज है आपकी, जैसे कि आपके कोई भी एक केक ले सकते हैं आप, केक लिया है आपने वन केजी का, वन केजी का ही केक है तीनों के पास, एक वन केजी का केक दस बच्चों में बट रहा है जो पूरा फिनिश करना है।
एक वन के का केक है जो हंड्रेड बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट करना है, एक वन के का केक है जो थाउज़ेंड बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो थाउज़ेंड वालों को तो सोचिए कितना थोड़ा थोड़ा आएगा। और टेन वाले बच्चे उसे आराम से फिनिश कर सकते हैं, आराम से खा सकते हैं अच्छा अच्छा पीस आ जाएगा उनके पास। तो वन बाय टेन बड़ा होता है, वन बाय हंड्रेड उससे छोटा होता है और वन बाय थाउज़ेंड इन दोनों से छोटा होता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है क्योंकि कंपेरिजन इनमें आ सकता है। देन आगे आगे आपका ये हंड्रेड की बता रहे हैं और थाउज़ेंड की बता रहे हैं, क्या होता है जो मैं पहले आपको बता चुकी हूँ। टेंथ इसे बोलते हैं, हंड्रेड इसे बोलते हैं, थाउज़ेंड इसे बोलते हैं। तो सेवन डिवाइडेड बाय हंड्रेड ये आपका क्या आ गया, सेवन हंड्रेड भी लिख सकते हैं और आप इसको ऐसे भी मेंशन कर सकते हैं डॉट ज़ीरो सेवन, क्योंकि हंड्रेड पोजीशन पे आपका सेवन है यहाँ पर। इसी तरह से आप थाउज़ेंड का कर सकते हैं, जब सेवन को हम थाउज़ेंड से डिवाइड करेंगे तो सेवन थाउज़ेंड भी बोल सकते हैं इसे, और आप ऐसे मेंशन करेंगे इसे जीरो जीरो सेवन, क्योंकि जितने जीरो नीचे होते हैं आपको उतनी ही डिजिट के बाद ऊपर डॉट लगाने होते हैं। तो यहाँ पर तीन डिजिट हैं, तो एक ये हो गई है, दो ये हो गई है, तीन ये हो गई है, तो यहाँ पर डॉट लगेगा। तो इसको बिल्कुल ऐसे ही देखिए, पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो सेवन, तो इस तरह से आपको ये मेंशन करना है। और एक चीज आपको जरूर ध्यान रखनी है कि फ्रैक्शन जब डिनोमिनेटर आपके टेन, हंड्रेड, थाउजेंड ऐसे हो, मतलब जिसमें कि वन के बाद जीरो है आपके, तभी आप जो है डेसिमल फ्रैक्शंस इस तरह से बोल सकते हैं, हंड्रेड, थाउजेंड, तभी बोल सकते हैं आप इस तरह से इसे मेंशन कर सकते हैं। ये सारी चीज हम इंट्रोडक्शन में पढ़ चुके हैं कि आगे वाला पार्ट जो है होल नंबर पार्ट होता है और डेसिमल के बाद वाला पार्ट जो होता है उसे डेसिमल पार्ट बोला जाता है। देन आपको सिर्फ रीड करना है और इसी तरह से रीड करना है क्योंकि रीड सम डेसिमल नंबर्स हैं और यहाँ पर भी डेसिमल नंबर्स को ही आपको रीड करना है। जैसे six sixty one point eight three दे रखा है तो sixty one point eight three, तो इस तरह से आपको ये बोलना है। Five point three, seventy one point eight, one seventy two point zero zero one, इस तरह से आपको ये बोलना है। नेक्स्ट है आपका राइट दी नंबर नेम्स। अब यहाँ पर नंबर नेम्स पूछे गए हैं। First is done for you, एक आपके लिए कर रखा है, तो सेकंड में आपका क्या आ जाएगा, फिफ्टीन एंड सेवेंटी टू हंड्रेड, तो इस तरह से बोलना है। Forty five and five hundred, eleven and seven hundred, तो यहाँ पर कैसे बोलेंगे, nine hundred eighty seven and sixty two hundred. ये अब थ्री नंबर वाला हम देखते हैं, इन सब में तो जिसमें डेसिमल के बाद दो ही डिजिट दे रखी है उन सब में हंड्रेड लगेगा, ये आपको देखना है। चाहे यहाँ पर सेवेंटी टू हंड्रेड है, सेवन हंड्रेड है, ट्वेंटी फोर हंड्रेड है, फाइव हंड्रेड है, सिक्सटी टू हंड्रेड है, नाइन हंड्रेड है, नाइन्टी सेवन हंड्रेड है, एटी फाइव हंड्रेड है। यहाँ पर जब तीन नंबर दे रखे हैं तो आप इसको कैसे बोलेंगे, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ये थ्री नंबर बन गए हैं, तो दैट मीन्स ये थाउजेंड में कन्वर्ट हो जाएगा। अभी तक जैसे हम हंड्रेड में बोल रहे हैं तो इसमें बोला जाएगा नाइन एंड एंड यहाँ पर डॉट को जो डेसिमल है उस पॉइंट को शो कर रहा है सेवन हंड्रेड एटी टू थाउजेंड। इसी तरह से इसको बोलेंगे fifteen and six hundred seventy four thousand, तो इस तरह से इसको मेंशन किया जाएगा। तो यहाँ पर ये थाउजेंड तक ही आपके सिलेबस में है। राइट इन डेसिमल फॉर्म, अब इनको डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। जैसे फर्स्ट वाला आपके लिए कर रखा है 57, 57 लिख दिया, एंड जब आ गया तो इसका मतलब डॉट लगा दो वहां पर, 700 आ गया। 60 एंड 100, तो यहाँ पर 60 लिखेंगे सबसे पहले डॉट, फिर उसके बाद 100 पूछा है उन्होंने तो यहाँ पर 0 1 आ जाएगा। 24 एंड 1200, तो 24 आ गया, 1200 पूछा गया है तो 12 आ जाएगा।
Seventy six and five hundred तो seventy six dot five hundred मतलब ज़ीरो फाइव आ जाएगा। Two and four hundred seventy six thousand तो इसको कैसे लिखा जाएगा? टू अब एंड आ गया तो यहाँ पर डॉट लग जाएगा। फोर हंड्रेड फोर हंड्रेड मतलब फोर आ गया यहाँ पर। सेवेंटी सिक्स थाउज़ेंड तो सेवेंटी सिक्स आ गया। तो फोर सेवन सिक्स आ गया। तो उसे कैसे बोला जाएगा? Four hundred seventy six thousand क्योंकि ये डेसिमल पॉइंट के बाद का है। Four and sixty seven thousand hundred तो यहाँ पर आ जाएगा four dot sixty seven. Then ऐसे ही आप सारे कर देंगे। लास्ट वाला और देख लेते हैं, थोड़ा बड़ा नंबर लग रहा है। Five thousand six hundred, five thousand six hundred, five thousand six hundred seventy two, six hundred seventy two, then dot आया क्योंकि एंड इसके बाद आया है। Four hundred seventy eight thousand, तो फोर हंड्रेड सेवेंटी एट थाउज़ेंड, तो इस तरह से ये मेंशन होगा। एक ये भी कर लेते हैं, थर्टी टू, थर्टी टू पहले, फिर डॉट आ गया फिफ्टी फोर थाउज़ेंड, तो फिफ्टी फोर थाउज़ेंड बोला गया, फिफ्टी फोर थाउज़ेंड, तो यहाँ पर जीरो फिर फिफ्टी फोर आएगा आपका, जीरो फाइव फोर। तो इस तरह से ये मेंशन करेंगे क्योंकि पीछे थाउजेंड बोला गया है, तो इसका मतलब जो हंड्रेड वाली पोजीशन है, जो मतलब इससे पहले वाली पोजीशन है, वहाँ पर जीरो है, तो फिफ्टी फोर थाउजेंड। Then आगे है आपका write the whole number part and decimal part in each of the following. अब इसमें आपको डेसिमल पार्ट और होल नंबर पार्ट लिखना है, तो डॉट के बाद वाला जो है वो आपका डेसिमल पार्ट है और डॉट से पहले का जो है वो आपका होल नंबर पार्ट है। तो सबसे पहले होल नंबर लिख लीजिए इन सब में, 125 है, 62 है, 0 है, 41 है। Then उसके बाद का पार्ट जो है थ्री सेवन है, टू सेवन है आपका, थ्री टू है यहाँ पर, वन जीरो फोर है, फोर्टी थ्री है और यहाँ पर जीरो है। तो इस तरह से ये आप मेंशन कर देंगे क्योंकि पहले वाला पार्ट जो होता है डेसिमल से पहले का वो होल नंबर पार्ट होता है और डेसिमल के बाद का जो पार्ट होता है उसे बोला जाता है आपका डेसिमल पार्ट। अब यहाँ पे write the decimal in words, यहाँ पर डेसिमल इन वर्ड्स लिखना है, ये बात आप ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर जब आपसे नंबर नेम पूछा जाएगा तब आपको एंड करके ऐसे बताना होगा, लेकिन जब आपसे डेसिमल नंबर्स पूछा जाएगा, अब रीड सम डेसिमल नंबर्स, ये ध्यान रखना है आपको, इसमें कोई एंड नहीं आता है बीच में। तो ये आपको कैसे मेंशन करना है, जैसे फर्स्ट मेंशन कर रखा है आपका four hundred sixty eight point one zero three, तो यहाँ पर पॉइंट लगना है सिर्फ, आपका बीच में और कुछ मेंशन नहीं होगा, एंड नहीं आएगा, पॉइंट लगेगा। Seven point eight, thirty nine point three, sixty five point nine two, three hundred fifty two point one eight four, तो इसमें हंड्रेड एंड टेंथ कुछ नहीं लिखा जाएगा। Six six hundred forty seven point zero zero three, one thousand four hundred eighty two point three zero nine, तो इस तरह से आप इसे मेंशन करेंगे। कोई आपका हंड्रेड, कोई आपका थाउजेंड नहीं लिखा जाएगा, सीधा वो नंबर लिखा जाएगा। वन जीरो थ्री का मतलब है वन जीरो थ्री, यहाँ पर जीरो जीरो थ्री है तो इसको जीरो जीरो थ्री ही बोला जाएगा, थ्री जीरो नाइन बोला जाएगा, नाइन फोर थ्री बोला जाएगा, एट एट बोला जाएगा। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है जब आपसे डेसिमल इन वर्ड्स पूछे जाए।
Show each of the following decimal on a place value chart. अब इसको प्लेस वैल्यू चार्ट पे आपको शो करना है। तो इनको आपको कैसे प्लेस वैल्यू में चार्ट में डालना है? प्लेस वैल्यू चार्ट पहले आप बना लेंगे। Ones tens hundred thousand ten thousand इस तरह का बनाएँगे इस तरफ, एंड then once के बाद क्या आता है राइट साइड में डेसिमल आता है। डेसिमल के बाद tenth hundred thousand ten thousand, जैसे यहाँ पे चलता है उसी तरह से इस तरफ में राइट साइड में चलता जाएगा आपका। सिर्फ पीछे यहाँ पे टी एच लगता हुआ चला जाएगा, एस हट जाएगा, टी एच लगता हुआ यहाँ पर चला जाएगा। Then यहाँ पर क्या है, सबसे पहला जैसे 8.4 है तो 8.4 आ गया है आपका। नेक्स्ट आपका जैसे यहाँ पर दिखा रखा है 0.9921 है, तो यहाँ पर पॉइंट है आपका, जीरो लगा दीजिए, यहाँ पर पॉइंट है 9921, तो ये टेंथ हो गया, ये हंड्रेड हो गया, थाउजेंड हो गया, ये टेन थाउजेंड हो गया। जैसे नेक्स्ट आपका है 3.333, तो 3.333, ऐसा नहीं है आपको सब एक जैसे में नहीं लिखना, मैं थोड़ा शॉर्ट वे में आपको समझा रही हूँ। सबके अंदर आपको इस तरह का जो है ये प्लेस वैल्यू चार्ट बनाना है, पहले उसके अंदर जो है आप इन वैल्यूज को डाल देंगे, तो इस तरह से ये होगा। तो ऐसे ऐसे एक एक चार्ट आपको बनाना है, सबका अलग अलग चार्ट बनेगा, मैं सिर्फ आपको समझाने के वे में यहाँ पर बता रही हूँ। और ये क्या है 5.7679, जैसे यहाँ पर लिखा है 5.7679, तो इस तरह से आप इसको फिल कर देंगे। ये होता है आपका प्लेस वैल्यू चार्ट, जिसमें कि आप डेसिमल से पहले आपका ones tens hundred thousand ten thousand है, और डेसिमल के बाद आपका राइट साइड में क्या है, टेंथ है, hundred, ten thousand and ten thousand. तो इस तरह से आप लिखेंगे। राइट एज डेसिमल, अब फ्रैक्शंस को डेसिमल में कन्वर्ट करना है आपको, तो देखिए फिफ्टीन थ्री बाई टेन, इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, यहाँ पर आपका क्या आ गया फिफ्टीन फाइव वन फिफ्टी थ्री आ जाएगा यहाँ पर ऊपर, और यहाँ पर टेन आ जाएगा। तो इसको कन्वर्ट करेंगे तो आपको पता ही है नीचे जीरो होता है, तो एक डिजिट के बाद आपका यहाँ पर फिफ्टीन पॉइंट थ्री आपका डेसिमल में कन्वर्ट हो जाएगा। एक इसमें ये वाली वैल्यू लेते हैं हम nine one fifty three upon में थाउजेंड। अब ये देखिए नाइन को थाउजेंड से करेंगे तो नाइन थाउजेंड आ गया है आपका, और उसमें वन फिफ्टी थ्री हम ऐड कर देंगे तो आपका आ गया नाइन वन फाइव थ्री, और नीचे आपकी तीन जीरो हैं वन टू थ्री, तो वन टू थ्री आप जो है यहाँ पर nine point one five three, जितनी नीचे जीरो होंगी उतने ही डिजिट के बाद आप ऊपर जो है डॉट लगा देंगे। एक और एग्जाम्पल लेते हैं इसका, ये लेते हैं वन जीरो वन और ऊपर ट्वेल्व है, then hundred है, तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा one zero one zero zero, और यहाँ पर ट्वेल्व ऐड कर देंगे तो इसका आंसर आएगा one zero one one two, नीचे हंड्रेड है तो टू डिजिट के बाद जो है आपका डॉट आ जाएगा, तो इसका आंसर आएगा one hundred one dot twelve. और ट्वेल्व यहाँ पे क्या है, यहाँ हंड्रेड को शो कर रहा है ट्वेल्व, क्योंकि यहाँ पर हंड्रेड है, और यहाँ पे one one hundred fifty three thousand, क्योंकि थाउजेंड है नीचे तो यहाँ पे थाउजेंड को शो कर रहा है ये। यहाँ पर क्या है, ये शो कर रहा है, ये टेंथ को शो कर रहा है, फिफ्टीन एंड थ्री टेंथ, तो इस तरह से ये लिखा जाएगा। तो ऐसे ये डेसिमल में कन्वर्ट हो जाएँगे। अब आपके आ गए हैं easy way to convert fraction to decimal. अब फ्रैक्शंस को डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करना है, पहले ही इन्होंने पूछ लिया, ये फ्रैक्शंस ही हैं, इनको डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करना होता है। तो यहाँ पर आपका जैसे ये दे रखा है, जितनी नीचे जीरो होती है, मैं पहले ही आपको बता चुकी हूँ, उतनी ही डिजिट के बाद आपका क्या लग जाता है, डॉट लग जाता है। लेफ्ट साइड में उतनी डिजिट के बाद आपका डॉट लग जाता है। तो ये उसी वे में बता रखा है, इन दी सेम वे ये यहाँ पे बता रखी है चीजें।
बिल्कुल वही चीज़ें हैं। तो यहाँ पर ये पूछ रखा है क्वेश्चन आपसे कि डेसिमल फॉर्म में इसे कन्वर्ट कीजिए, राइट इन डेसिमल फॉर्म। तो यहाँ पर डॉट क्योंकि दो हैं जीरो तो दो के बाद लगेगा तो एक जीरो आ जाएगा और थ्री आ जाएगा। तो इसको इस तरह से लिख सकते हैं और आपको इस, इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं क्योंकि डेसिमल से पहले आपका अगर कोई डिजिट नहीं है और आप जीरो लगा रहे हैं तो उसका कोई वैल्यू नहीं है, वो आप जीरो वहाँ पर लगा सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पर वन है और उससे उसके बाद आपने जीरो लगा दिया वो नहीं होगा क्योंकि वो टेन बन जाएगा। फिर अगर वन से पहले लगा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आपका कितना आया है पॉइंट वन टू और इसे कैसे लिख सकते हैं जीरो पॉइंट वन टू। यहाँ पर आपका आया है पॉइंट टू थ्री और इसे जीरो पॉइंट टू थ्री भी लिख सकते हैं। यहाँ पर आपका आएगा वन पॉइंट सेवन एट और इसको इसी तरह से लिख सकते हैं आप। Then है थ्री फाइव पॉइंट सेवन टू, क्योंकि दो डिजिट के बाद लगना होता है आपका डॉट तो दो डिजिट के बाद लगेगा। यहाँ पर तीन डिजिट के बाद लगेगा तो zero point zero zero seven one two three, three digit के बाद आपका डॉट लग गया। यहाँ पर जीरो पॉइंट थ्री डिजिट के बाद लगना है zero nine two one two three digit के बाद आपका डॉट लग गया जीरो पॉइंट जीरो थ्री फोर, तो इस तरह से ही हो जाएगा। राइट एज फ्रैक्शन, अब इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है तो इसके दो डिजिट के बाद डॉट है तो दो जीरो आगे नीचे, दो डिजिट के बाद डॉट है तो फोर्टी टू अपॉन में हंड्रेड आ गया, दो डिजिट के बाद है तो यहाँ पर हंड्रेड आ गया। ये आप देख लेंगे दो डिजिट्स के बाद अगर डॉट आ रहा है तो आप नीचे हंड्रेड को ही लिखेंगे। फाइव अपॉन में हंड्रेड आ गया, थ्री अपॉन में हंड्रेड आ गया, नाइन अपॉन में हंड्रेड आ गया। यहाँ पर भी, यहाँ पर थ्री डिजिट के बाद है तो यहाँ पर थाउजेंड आएगा अपॉन में, तो यहाँ पर सेवन थ्री वन अपॉन में thousand, nine zero eight upon में थाउजेंड। तो ये इसका ईजिएस्ट वे होता है। यहाँ पर सेवनटीन अपॉन में थाउजेंड, क्योंकि जीरो अगर यहाँ पर लगा हुआ है तो जीरो आपको आगे लिखने की जरूरत नहीं होती है। Expanded form of a decimal, अब डेसिमल का एक्सपेंडेड फॉर्म हमें करना है तो सेवेंटी टू यहाँ पर है डॉट ये, तो ये होल नंबर दर्शा रहा है यहाँ पर, और ये क्या है इसका डेसिमल के बाद वाले पॉइंट है, मतलब ये टेंथ प्लेस है, ये हंड्रेड प्लेस है और ये थाउजेंड प्लेस है। अब एक्सपेंडेड फॉर्म में कैसे लिखेंगे, इसे एक्सपेंडेड फॉर्म में आप कैसे बना रहे हैं, ये आ गया है सेवन टू, सेवेंटी टू बन गया ये, फिर नाइन एट थ्री ये आपका डेसिमल के बाद वाला है तो nine tenth eight hundred and three thousand, तो इस तरह से ये एक्सपेंड किया जाएगा। Similarly the expanded form of this, इसकी एक्सपेंडेड फॉर्म ये बनेगी क्योंकि यहाँ पे हंड्रेड, यहाँ पर इसकी एक्सपेंडेड फॉर्म यही बनेगी। यहाँ पर फोर के नीचे टेन है तो इसे फोर टेंथ भी बोल सकते हैं और फोर बाय टेन भी लिख सकते हैं, नाइन हंड्रेड भी बोल सकते हैं, नाइन बाई हंड्रेड भी लिख सकते हैं, सेवन थाउजेंड भी बोल सकते हैं, सेवन बाई थाउजेंड भी लिख सकते हैं। Then worksheet four आ गई है आपकी, सेवनटीन पॉइंट टू फाइव है, two is the tenth place, two यहाँ पर टेंथ प्लेस है, फोर यहाँ पर टेंथ प्लेस है। यहाँ पर जो डॉट के बाद वाला प्लेस होता है वो हमेशा टेंथ प्लेस ही होता है। यहाँ पर थ्री जो है वो हंड्रेड प्लेस है, यहाँ पर सेवन जो है वो थाउजेंड प्लेस है, यहाँ पर नाइन जो है, यहाँ पर फाइव पूछा गया है, five is the tenth place, यहाँ पर टेंथ प्लेस में है फाइव। यहाँ पर जीरो जो पूछा गया है ये टेंथ प्लेस में है, तो यही आपको यहाँ पर मेंशन करना है। Then complete each of the following, अब इसको कंप्लीट करना है। The first is done for you, आपके लिए कर रखा है, तो इसको क्या करना है, एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखना है आपको। तो 15.217 है तो इसको क्या लिखेंगे आप, ten plus five, ten plus five कितना होता है, फिफ्टीन बन जाएगा, प्लस अब डॉट के बाद वाला है तो टू टेंथ को कैसे लिख सकते हैं, टू बाई टेन, वन हंड्रेड को कैसे लिख सकते हैं, वन बाई हंड्रेड, और सेवन थाउजेंड को कैसे लिख सकते हैं, सेवन बाई थाउजेंड। तो इस तरह से आपको ये मेंशन करना है। यहाँ पर आ जाएगा sixty plus two plus three upon में टेन प्लस में ज़ीरो अपॉन में हंड्रेड आप लिखें चाहे ना लिखें उसका फ़र्क नहीं पड़ता है, पर आप यहाँ पर एक्सपेंडेड फॉर्म लिख रहे हैं तो आप मेंशन कर दीजिए इसे, नंबर आपको कटेंगे नहीं इसके। तो ये आपको सिक्स बाई थाउजेंड आ गया। इसी तरह से यहाँ पर आएगा hundred plus forty plus nine. क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पर ये भी मेंशन करना है, जो आपका वंस है, टेंस है एंड हंड्रेड। तो वंस और टेंस तक था अभी तक यहाँ पर, तो यहाँ पर हंड्रेड भी आ गया तो हंड्रेड को भी मेंशन करेंगे। प्लस यहाँ पर आ गया है थ्री बाई टेन, प्लस आ गया है आपका फाइव बाई हंड्रेड, प्लस आ गया आपका सिक्स बाई थाउजेंड। तो आप इस तरह से इसे मेंशन करते हुए चले जाएंगे। तो यही आपको इसमें करना है एक्सपेंडेड फॉर्म में। Write in the expanded form, अब इसको आपको एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखना है। The first done is for you. अब यहाँ पर फर्स्ट आपके लिए कर रखा है तो इसी तरह से एक्सपेंडेड फॉर्म में आपको लिखना है। तो नाइन टेन से यहाँ पर जिस तरह से यहाँ मेंशन किए थे बिल्कुल उसी तरह से अब आप इसको आ, मतलब एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखेंगे। यहाँ पर आपने सिर्फ इसको शो किया था। आपको यहाँ पर बता देती हूँ, one tens plus four ones plus six tenth plus three five hundred plus seven thousand. तो इस तरह से लिखना है और उसके बाद आप इसको मेंशन कर देंगे, जैसे इज इक्वल टू करके ये आपने यहाँ पर एक्सपेंड किया था, इसको यहाँ पर एक्सपेंड कर देंगे आप। एक्सपेंड आपको कैसे करना है, fourteen sorry ten plus four, क्योंकि जैसे आप लिख रहे हैं बिल्कुल उसी को एक्सपेंड कर देंगे आप। मैं आपको यहाँ पर नोटबुक में लिख के दिखाती हूँ। जैसे fourteen point six five seven है, सिक्स फाइव सेवन है, तो इसको आप कैसे करेंगे, ten plus four plus six by ten plus five by hundred plus seven by thousand, इस तरह से आप मेंशन कर देंगे। एक ये भी देख लेते हैं हम, इसको आप लिखेंगे कैसे, eight hundred three ones, then उसके बाद लिखेंगे three tenth one hundred six thousand. और इसको मेंशन कैसे करेंगे आप, जो ये क्वांटिटी है eight zero three dot three one six, इसको आप कैसे लिखेंगे, eight hundred plus three plus three by ten plus one by hundred plus six by thousand. तो इस तरह से आपको ये सॉल्व करनी है। नेक्स्ट आपका आ गया है write the decimal form for each of the following. अब इनको डेसिमल फॉर्म में आपको लिखना है, तो डेसिमल फॉर्म में आप कन्वर्ट कर लेंगे। पहले यहाँ पर पॉइंट लिख लेंगे टू थ्री सेवन, क्योंकि टू के नीचे टेन है, थ्री के नीचे हंड्रेड है एंड सेवन के नीचे थाउजेंड है। तो सेवन के जो सेवन है वो थ्री डिजिट के बाद डॉट आएगा, वन टू थ्री यहाँ पर डॉट है। थ्री में टू डिजिट के बाद आएगा, three one two two digit के बाद है, टू में वन डिजिट के बाद आएगा, वन डिजिट के बाद है, तो ये एज it is आ गया, फाइव पॉइंट ये बन गया। तो यहाँ पर भी आप ऐसे ही करेंगे, सेवेंटी और थ्री को प्लस कर देंगे, देन डॉट, देन यहाँ पर नाइन एंड यहाँ पर एट है, यहाँ पर एट है, तो आप ध्यान से देखिए यहाँ पर एट है लेकिन थ्री डिजिट के बाद डॉट आएगा, तो क्या लिखा जाएगा इसे, जीरो जीरो एट, यहाँ पर डॉट है, यहाँ पर नाइन है और वन डॉट है, तो यहाँ पर क्या आएगा, डॉट एंड नाइन। तो अब इन्हें प्लस कर देंगे हम नाइन जीरो एट, तो यहाँ पर बन जाएगा नाइन जीरो एट। अगर यहाँ पे हंड्रेड वाली पोजीशन नहीं दे रखी है तो उसकी जगह जीरो लगेगा, क्योंकि अगर थाउजेंड और टेंथ पोजीशन दोनों दे रखी है और बीच में हंड्रेड पोजीशन मिसिंग है तो उसकी जगह आप यहाँ पर जीरो लगा देंगे। तो इसी तरह से यहाँ पर टेंथ पोजीशन मिसिंग है तो उसमें यहाँ पे जीरो लगेगा, जैसे कि two zero five dot tenth position missing है जीरो, और यहाँ पर थ्री, यहाँ पर सिक्स। इसको इस तरह से भी चेक कर सकते हैं कि सिक्स के नीचे थाउजेंड है तो ये थ्री डिजिट के बाद डॉट आना चाहिए, वन टू थ्री डिजिट के बाद डॉट आ रहा है, यहाँ पर टू डिजिट के बाद आएगा, वन टू टू डिजिट के बाद आएगा। अब इसमें लाइक एंड अनलाइक फ्रैक्शन हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे।